जैसे रेस्टोरेंट में egg biryani बनती है, बिल्कुल उसी तरीके से आज मैं आपके साथ ये recipe share करूँगी egg biryani की। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में आज मैं ये egg biryani बना के तैयार करूँगी। सो स्टार्ट करते हैं, let's get start. ये मैंने अंडा ले लिया है, उबालने के लिए रख लिया है। छः अंडे हैं ये। ये उबाल लेंगे हम। ये उबालने के बाद मैंने इसको छिलका छील के और उसमें धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर डाल के मिक्स कर दिया है। इसको हम फ्राई करेंगे अब अंडे को डीप फ्राई करेंगे। ये मैंने सब मिक्स कर लिए हैं, सारे अंडे में मसाले लगा लिए। अब हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। देखिए मैंने ऑयल में डाल दिया है, गरम ऑयल में। आप भी गरम ऑयल में ही डालें। और एक साथ हम सारे डाल देंगे अंडे। मैंने सिक्स पीसेस लिए थे, मैंने सारे डाल दिए हैं। अब इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब मैं इसको निकाल लूँगी। ये मैंने निकाल लिया। प्याज, लहसुन, मिर्ची मैंने ले लिया है और टमाटर भी, इन सबको हम ग्राइंड कर देंगे। ये देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे, इस पेस्ट को फ्राई करेंगे। ऑयल चढ़ा देंगे इस, इसके लिए हम सबसे पहले। ये देखिए मैंने ऑयल में जीरा डाल दिया है और जीरा जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हम ये पेस्ट डाल देंगे उसमें। ये मैंने डाल दिया है। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। अब मैं इसमें नमक डालूंगी हाफ टेबल स्पून, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब ये गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको अच्छी तरीके से प्याज फ्राई करेंगे। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर डाल दूँगी। वन वन टेबल स्पून मैंने सब कुछ डाल दिया है। हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून, मिर्ची और धनिया पाउडर वन टेबल स्पून। अब इसको फिर फ्राई करेंगे अच्छी तरीके से। इसे हमें गोल्डन ब्राउन करना है। जब ऑयल निकलने लगेगा इसमें से, तब हम इसमें वाटर डालेंगे। जब मसाले में से ऑयल निकलने लगेगा तब ये देखिए मैंने वाटर डाल दिया है। अब जब ये उबलने लगेगा अच्छी तरीके से तो हम अंडे डाल देंगे इसमें। जब इसमें उबाल आ जाता है तब हम अंडे डाल देते हैं। और जब अच्छी तरीके से ग्रेवी उबल जाती है, अंडे भी पक जाते हैं अच्छी तरीके से और ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाती है तो हम इसे बंद कर देते हैं। ये तब तक जब तक हो रहा है अंडा तब तक मैं इस इधर साइड चावल चढ़ा देती हूँ। इसे हम नाइन्टी परसेंट पकाएंगे, पूरा नहीं पकाना है। हल्का सा नमक डाल के मैंने हाफ टेबल स्पून नमक डाल दिया है चावल में। ये देखिए चावल मैंने पका लिया है। ये नाइन्टी परसेंट मैंने पकाया है, फुल नहीं पकाना है, हंड्रेड परसेंट नहीं पकाना है। अब ये चावल को हम रख लेंगे साइड में। उसमें हम अंडा करी जो हमने बना रहे थे हम, वो हम ऊपर से डाल देंगे।
फिर ऊपर से हम चावल डालेंगे, फिर अंडा करी, ऐसे करके हम लेयर बनाएंगे। सबसे नीचे चावल, फिर अंडा करी थोड़ा सा, फिर ऊपर से चावल, फिर अंडा करी थोड़ा सा, इस तरीके से हम लेयर बना लेंगे। दो तीन लेयर में जाना चाहिए। देखिए फिर से मैंने चावल डाल दिया है। इसी तरीके से अब हम इसको थोड़ा उछाल के बना लेंगे। इसको थोड़ा सा मिक्स करना अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और जब तक ये देखिए मैंने डाल दिया है तो अब इसको हम थोड़ा सा और पकाएंगे। ये फिर से मैंने कर दिया, ऊपर से मैंने फिर से चावल डाल दिया है। तो अब इसको हम थोड़ा सा पका लेंगे अच्छी। ये टेन परसेंट और पक जाएगा, इसको हम ढक देंगे। टेन परसेंट और पकाएंगे हम और फिर चेक कर लेंगे ये अच्छे से पका है कि नहीं। अब मैं इसमें ऊपर से घी डाल दूँगी। घी डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब मैंने इसको ढक दिया है, गैस का फ्लेम बंद कर दिया। ये देखिए रेडी हो चुकी है हमारी अंडा बिरयानी। गाइस ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है। ये देखिए मैंने सर्व कर लिया है, बहुत ज़्यादा डिलीशियस है। एक बार बस ट्राई करके देखिए जिस तरीके से मैंने बनाया है। सो, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी तो please like share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। Love you so much guys, bye.